नमश्का दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माथ्यम से बताने जाने से आपको कैसे स्वापनफल की प्राप्ती होती है जानिय पूनविस्तार से दोस्तों ऐसा माना जाता है कि छोटे बच्चे भगवान का रूप होता है जिस प्रकार भगवान के दिल में किसी के लिये द्वैस नहीं होता, उसी प्रकार छोटे बच्चे का मन भी साफ होता है इस दुनिया में सैधी कोई ऐसा इनसान होगा जिसे बच्चे पसंद ना हूँ छोटे बच्चे सभी को पसंद होते हैं और वो हमारी खुशी को 10 गुना तक बढ़ा देते हैं बच्चे दिखाई देना शुम माना जाता है दोस्तों बात करते हैं सपने में बच्चा देखने की लिए आपको किस प्रकार के सुफल की प्राप्ति होती है अपने सास केनों सास सपने में अगर बच्चा दिखाई देता है लेकिन ये नहीं दिखाई देता कि बच्चा क्या कर रहा है और दिखने में कैसा है तो ये सपना आपके लिए सुबसंकेत देता है यह सपने आपके जीवन में मदूर्ता, सकारा, अत्मक्ता, परिवर्तन, दामपत्य जीवन में खुशी बढ़ने का काम करता है अगर यही सपना आपको संतान प्राप्ती से पहले आता है तो इसका मतलब होता है कि आपकी सभी मनो कमना पूर्ण होने वाली है और आप एक सफल जीवन का अनंद लेंगे अगर आप नव विवाईता हैं और आप सपने में नवजात बच्चे को देखते हैं तो यह सपना आपके लिए सुबसंकेत माना जाता है यह सपना नव विवाईता के लिए इस बात का संकेत है और अगर यही सपना किसी पुरुस को दिखाई देता है तो इस सपने कार्थ है कि आने वाले दिनों में उनकी आर्थिक संपत्ती में व्रद्धी होने वाली है और साथ ही साथ उनकी जो उल्जने हैं जीवन में वो जल्द से जल्द समापत हो जाएगी और उनके जीवन में खुशिया जाएगी सपने में रोता हुआ दिखाई दे बच्चा ख्वाब में आप एक छोटे बच्चे को रोते वे देखते हैं तो सास्त्रों के अनुसार ये सपना आपके लिए सुब संकेत नहीं है अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परिशानी नहीं है और तो इस सपने के बाद आपको बहुत सारी परिशानिया घेर लेंगी ऐसे संकेत ये सपना देता है इसके साथ ये सपना आपके आर्थी खानी का संकेत भी हो सकता है आने वाले समय में आपको बहुत बड़ी आर्थी खानी का सामना करना पड़ सकता है अगर यही सपना सुबह के वक्त आता है तो इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपके घर में जगड़े भी हो सकते हैं इस प्रकार दोस्तों सपने में रोता बच्चा देखना आसुप संकेत के और इसारा करता है सपने में छोटे बच्चे की लास देखना अगर आप एक गर्वती महिला और आपने सपने में किसी म्रत शिशू को देखा या सपने में एक बच्चे की लास को देखा है तो यह सपना इस और इसारा करता है कि यह आपके लिए बड़ा दुगदाई सपना है क्योंकि ये सपना इस बात का संकेत करता है कि आने वाले समय में आपका गरपात भी हो सकता है तो इस सपने के बाद आपको अधिक स्थर्क रहने की आवशकता है इसके अलावा ये सपना अन्य इंसान देखता है तो किसी बड़े नुकसान की और इशारा होता है जिसमें आपक गर में किसी भी प्रैकार की हानी हो सकती है धनानी हो सकती है आपके घर में प्राकरतिक आपदाई भी आ सकती है सपने में चोटे बच्चे की कपड़े देखना सपने में अगर आप किसी नवजात बच्चे को कपड़े में देखते हैं तो इसकार थै कि आने वाले समय में आपका दुख दरत कम होने वाला है इसके अलावा सपने में अपने बच्चे को खूनी कपड़ों में देखते हैं तो ये सपना आपके लिए बहुती ज़्यादा डरावना माना जाएगा ये सपना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा बूरे दिनों का सामना करना पड़ेगा अगर आप अपने शिशु को साफ कपड़ों में देखते हैं तो इस कार्थ है कि आने वाले समय में आप एक उशरवादी इंसान बन जाएंगे इसके चलते आपकी ख्याती बहुत जादा बढ़ने वाली है अगर आप अपने बच्चे को गंदे कपड़े में देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके साथ कुछ ऐसा होने वाला है जिसके कारण आपका मान समान काफी बढ़ने वाला है क्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों जैहिंद